हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर मोहम्मद ज़ीशान। आज दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे हम अंजीर के बारे में, जिसको अरबी में तीन भी कहा जाता है और इंग्लिश में इसको फ़िग भी कहा जाता है। जानेंगे हम इसका मिजाज क्या है, क्या चीज़ होती है ये, कैसे पैदा होता है, पैदावार होती है इसकी, इसके फ़ायदे क्या हैं, इसमें कौन कौन सी चीज़ें पाई जाती हैं और इसके क्या क्या और फ़ायदे हैं, कैसे इस्तेमाल करेंगे, सारी जानकारी इस वीडियो में आज मैं आपको देने वाला हूँ। ऐसी जानकारी कि बहुत कम लोग आपको इसके मिजाज के बारे में बताते होंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, बेल आइकन का बटन भी दबाएँ ताकि आने वाले दिनों में जब हम वीडियो अपलोड करेंगे तो नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे और आप वीडियो देख करके पहले फ़ायदा हासिल करेंगे। बात करेंगे हम अंजीर की। आप इस वक्त जो स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये अंजीर का एक दरख्त भी दिखाया है इसमें और इस तरह से लगे हुए होते हैं और लास्ट में जो आप देख रहे हैं ऊपर की तरफ, ये मार्केट में इस तरह से सूखे हुए अंजीर मिलते हैं। बिल्कुल सूखे हुए नहीं होते। एक फ़ल है, पहले ये जानेंगे, इसकी माहियत जानेंगे। ये एक मशहूर फ़ल है जो कि गूलर जो होता है, गूलर का भी अगर देखा हो जिन लोगों ने, तो गूलर के जो फल के होता है उसके सेम देखने में होता है ये, उसके मानिंद कह सकते हैं इसको, ठीक है। इसके मिज़ाज जो सबसे अहम पॉइंट है, इसका मिज़ाज, मिज़ाज जो है वो गरम तर है, यानी कि जो खून का जो मिज़ाज होता है गरम तर होता है। ऐसे ही अंजीर का मिज़ाज भी गरम तर है, यानी कि बहुत अच्छे मिज़ाज की चीज़ है ये। फ़ायदे की हम बात करेंगे, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इसके अंदर क्या-क्या चीज़ पाई जाती है। देखिए, इसके अंदर protein, minerals, sugar, calcium, phosphorus, ये तमाम चीज़ें इसमें पाई जाती हैं। उसके अलावा भी और भी कई चीज़ें इसमें पाई जाती हैं, जैसे विटामिन ए, विटामिन सी काफ़ी मिकदार में पाया जाता है। यहाँ तक कि इसमें विटामिन बी और डी भी थोड़ी-थोड़ी मिकदार में पाया जाता है। जब इतने सारे विटामिन, प्रोटीन, कैल्शियम, शुगर वगैरह होते हैं तो इसका मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये एक बेहतरीन मल्टीविटामिन भी कह सकते हैं इसको, एक बेहतरीन ताकत की दवा है ये। अब उसके बाद चलते हैं यूनानी नज़रिए के हिसाब से कि इसके फ़ंक्शन क्या है, अफ़आल क्या है। तो मैं आपको बता दूं कि इसका जो ख़ास फ़ंक्शन है वो है मुलय्यन। मुलय्यन का मतलब होता है लेग्जेटिव, जो हमारी आंतों के अंदर मवाद जो फंस जाता है उसको तर वहाँ पर लेग्जेटिव असर के ज़रिए अपने आंतों मवाद को पका करके, नुज़िद एक फंक्शन होता है नुज़िद, मतलब मवाद, कच्चे मवाद को पका करके मुलय्यन है इसलिए लैट्रिन के ज़रिए खारिज करने का काम करती है। आम ज़बान में समझें, आसान भाषा में समझें तो ये गंदे मवाद को, बॉडी के गंदे मवाद मवाद को लैट्रिन ला करके खारिज करने में मदद करती है। कुछ मवाद कच्चे होते हैं जो बीमारियां पैदा करते हैं और उनको पका करके बाहर निकालने में मदद करती है। ये ख़ास इसके फ़ायदे हैं। उसके बाद <clears throat> इसका फंक्शन है एक मुनफ़्फ़िस बलगम, मतलब जिन लोगों को बलगम ज़्यादा बनता है उसको तोड़ करके ख़ारिज करने में बहुत मदद करती है। डायूरेटिक भी है, मुद्रे बोल जिसे कहते हैं, जिन लोगों को पेशाब की समस्या होती है, कम पेशाब आता है, तो ये पेशाब लाने का काम भी करती है।
जैसे कि मैंने बताया दोस्तों, इसका मिज़ाज गर्म तर है तो अपने मिजाजी कैफियत की वजह से ये बदन को, क्योंकि इसके अंदर प्रोटीन विटामिन वगैरह के बारे में मैंने आपको बताया, ये सब होने की वजह से ये बटन, बदन को मोटा करने में भी मदद करती है, बदन को फरबा करने का काम करती है, बदन की रंगत को निखारने के लिए भी बहुत से लोग अंजीर का इस्तेमाल करते हैं और ये फ़ायदा भी करती है। उसके बाद जो मैंने बताया मुलय्यन का काम करते हैं, तो जिन लोगों को कब्ज़ रहता है वो लोग इसका इस्तेमाल बहुत करते हैं, रात को भिगो करके रख देते हैं और ऐसा करना बेहतर भी है। रात को भिगो करके पानी में रख के सुबह अंजीर खा लेते हैं या डायरेक्ट भी रात को अंजीर खा करके इसका इस्तेमाल करके इससे फ़ायदा हासिल करते हैं। ये सुबह को बेहतरीन मोशन करती है, गंदगी को बाहर निकालती है। ये भी इसका एक ख़ास फंक्शन है कि पसीने के ज़रिए भी बाहर निकालती है और लैट्रिन या पखाने के रास्ते भी गंदगी को बाहर निकालने में भरपूर मदद करती है। और ख़ास तौर से लोग माजून अंजीर भी इसीलिए इस्तेमाल करते हैं कि वो कब्ज़ को दूर करे और गंदगी को बाहर निकाले। इसका एक फ़ायदा ये भी है कि अखरोट के साथ में इसका इस्तेमाल किया जाता है और जब अखरोट के साथ में इसका इस्तेमाल करते हैं तो ये तक़वियत बाह एक लफ्ज़ है जिसको मुक़व्वी मतलब यूँ कहें कि सेक्सुअल पावर को बढ़ाने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। तक़वियत बाह का मतलब सेक्सुअल पावर को बढ़ाने के लिए भी एक बेहतरीन चीज़ है। हालांकि इसके कुछ नुकसान भी हैं, ये गर्म है तो इसलिए लीवर के लिए नुकसान हो सकती है। अगर ये नुकसान करे तो आप शिकंजी ले सकते हैं, अनारदाना ले सकते हैं और अगर ये ना मिले तो इसकी जगह मुनक्का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अंजीर में जो फ़ायदे हैं वही मुनक्के में भी हैं। तो अगर जो लोग अंजीर लेना चाहते हैं और नहीं मिल रही है तो वो मुनक्के ले लें बदल के तौर पर। अब बात आती है इसके डोज़ या मिकदार खुराक की, इसको कैसे इस्तेमाल किया जाएगा। तो देखिए इसकी डोज़ की अगर हम बात करें तो दो या तीन अंजीर एक वक्त में लेना है। बहुत से लोग इसको ज़्यादा ले लेते हैं, फिर दस्त चल जाते हैं या दूसरे इसके साइड इफ़ेक्ट दिखते हैं, तो ऐसा नहीं करना है। एक वक्त में दो या तीन, हद से हद चार, बल्कि मेरा मानना तो है दो तीन बहुत होते हैं। एक वक्त में इसका इस्तेमाल करें, चबा करके खा लें इसको नॉर्मली। और कुछ लोग पानी में अगर रात को भिगो करके रखते हैं तो ऐसा भी कर सकते हैं। जिन लोगों को आम कमज़ोरी रहती है, बहुत ज़्यादा वीकनेस रहती है और पेट भी साफ़ नहीं होता, कब्ज़ की शिकायत रहती है और बुखार भी बार बार होते रहते हैं, तो वो लोग भी अंजीर का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कमज़ोरी को दूर करता है क्योंकि मैंने बताया इसमें vitamin, calcium, sugar, phosphorus, iron, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा तादाद में होती हैं। तो इसकी इन सब का जब इस्तेमाल होगा तो जिस्म की कमज़ोरी दूर होती है और बुखारों को ख़त्म करने में बहुत ज़्यादा मददगार होती है। तो दोस्तों ये हुई अंजीर की पूरी जानकारी। उम्मीद करता हूँ जो जानकारी आपको मैंने दी है वो पसंद आएगी और वीडियो को लाइक करें। पहली बार चैनल से जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी नुकसान, कोई भी इसका ख़ास नुकसान नहीं है, जो बताया है बस उतना ही होता है, ज़्यादा मिकदार में ना करें। मिलेंगे किसी अगली वीडियो में, अपना ख़याल रखें, दुआ में याद रखें। खुदा हाफिज़।